Well hey guys, hello and welcome to Niti Shiksha and this is Mihir Thakur. और देखो अभी हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि रिसेंटली अभी एक न्यूज़ आ रही है कि इंडिया में जो है वो Third Wave सितंबर से आने वाला है, ठीक है, और इसका पीक जो है वो अक्टूबर के अराउंड में आएगा और ये बहुत ही ज़्यादा सीरियस होने वाला है इस बार, क्योंकि सेकेंड वेव आपने जो देखा अप्रैल मई के टाइम में वो कुछ भी नहीं होगा इसके सामने, जबकि आपने देखा कि अप्रैल मई में कितना ज़्यादा सीरियस जो है वो कंडीशन इंडिया का हो चुका था, कितना बुरा स्थिति हो गया था। तो वैसा अभी रिपोर्ट आ रहा है यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा ये कहा जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन का तीसरा वेव जो है वो सितंबर में आएगा और अक्टूबर में इसका पीक जो है वो आने वाला है। और इस बार मैं बता दूं कि इस बार रिपोर्ट के द्वारा ये कहा गया है, एनआईडीएम की ये कमेटी बनी है, यानी कि national institute of disaster management, और इस बार ये कहा जा रहा है कि लगभग लगभग चार से पाँच लाख केसेस डेली के मिलेंगे। पिछले बार जो सेकेंड वेव में आपने देखा कि उसमें तीन से चार लाख की केसेस जो है वो डेली को देखने को मिल रहे थे, लेकिन इस बार जो है वो कम से कम चार से पाँच लाख केसेस आपको डेली को देखने को मिलेंगे। और इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि इस बार जो है वो बच्चों को ये हिट करने वाला बहुत ज़्यादा, इसलिए नीति आयोग का भी ये कहना है और इस कमेटी का भी ये कहना है कि हमें प्रोएक्टिव तरीके से इसको आगे प्रिपेयर करना होगा। हमें जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है डॉक्टर्स बढ़ानी होगी, फैसिलिटीज़ बढ़ानी होगी, इक्विपमेंट्स जो है वो अच्छा करना होगा, वेंटिलेटर्स करना होगा अच्छा, मतलब ये सभी चीज़ें जो है वो कहा गया है इस रिपोर्ट में। And according to Times of India, इस कमेटी के द्वारा ये भी कहा गया है, यानी कि एनआईडीएम कमेटी के द्वारा ये कहा गया है कि हमको वैक्सीन को जितना से ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा प्रायोरिटाइज करने की ज़रूरत है, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा वैक्सीन तो देना ज़रूरी है और बच्चों को खास करके इस बार वैक्सीन बहुत ही जल्दी कंप्लीट करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस बार का जो केस है वो, इस बार का जो वेव है वो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा हिट करने वाला है। तो ये बहुत ही ज़्यादा बुरा कंडीशन हो सकता है सितंबर अक्टूबर के महीने में। आप सोच सकते हो कि कितना बुरा स्थिति हो जाएगा। सेकेंड वेव तो लोगों से देखा नहीं जा रहा था और जिनके साथ ये चीज़ हुई उनकी तो खैर बात ही मैं नहीं कर सकता, लेकिन जो आपने देखा जिस सिचुएशन हो गया था उससे भी वर्स्ट कंडीशन जो है वह इस बार होने वाला है। कहा जा रहा है कि कम से कम नीति आयोग के द्वारा हमें तेईस परसेंट एक्स्ट्रा हॉस्पिटलाइजेशन देखना पड़ेगा इस बार, है ना। जो पिछले बार आपने अप्रैल मई में सेकेंड वेव में देखा था उससे भी तेईस परसेंट एक्स्ट्रा हॉस्पिटलाइजेशन देखने को मिलेगा। उसके बाद दो लाख हॉस्पिटल बेड्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी अगर हमें इसको कम से कम कंट्रोल करना हो तो, इसलिए। और काफ़ी ज़्यादा जो है इस बार सिचुएशन बहुत ही गंदा होने वाला है। और यहाँ पे ये भी चीज़ कही गई है कि इस बार रिपोर्ट में ये कहा गया है कि ड्रग्स रेगुलेटर्स के द्वारा जाइडस कैडिला, जिन्होंने बच्चों की वैक्सीन बनाई है जिसका नाम जाइकोव डी है, उस वैक्सीन को अप्रूव कर दिया गया है एक बारह साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों को वैक्सीन देने के लिए। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है कि अब बच्चों को जल्द से जल्द वैक्सीन देना ज़रूरी है, क्योंकि सितंबर और अक्टूबर के जो समय होने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल होने वाला है, ठीक है।
क्योंकि अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में अभी तक अगर वैक्सीन की बात करो तो बोथ शॉट लेने वाले लगभग लगभग सिर्फ 14 परसेंट हैं और अगर दोनों शॉट्स की सिर्फ एक शॉट की बात अगर हम करते हैं तो सिर्फ 48 परसेंट हैं, ठीक है। तो ये जो स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो कि स्लगिश स्पीड है, स्लो है। वैक्सीन अगर फुल्ली इंडिया में अगर बात करो तो 9 परसेंट जो है वो इंडिया में वैक्सीन जो है टोटल दी गई है। और अगर अमेरिका से हम कंपेयर करते हैं तो अमेरिका काफ़ी हाई है, वहाँ 52 परसेंट जो है वो वैक्सीन का रेट है। तो इस हिसाब से कमेटी के द्वारा ये कही गई है कि अगर हम लोगों ने प्रोएक्टिव तरीके से वैक्सीन्स को नहीं डाला और इसके लिए हम लोग ठीक तरीके से प्रिपेयर नहीं हुए तो सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा वर्स्ट होने वाली है। और इस स्टडी का नाम है third wave preparedness, children vulnerability and recovery. देखो इस बार जो है ये बच्चों को काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्ट करने वाला है ये वेव, और ये कंडीशन होने वाली है कि बच्चों में जो है इन्फेक्शन काफ़ी तेज़ी से फैलने वाला है। तो मतलब आप समझ सकते हो कि जब बच्चे की डेथ होगी अगर ऐसे सिचुएशन जैसे आपने पहले देखी थी तो ये काफ़ी वर्स्ट सिनेरियो हो सकता है इन फ्यूचर हमारे लिए, इंडिया के लिए। तो कहीं ना कहीं हमें बहुत ही ज़्यादा सावधानी से रहनी होगी। आप सभी से रिक्वेस्ट है जितना ज़्यादा हो सके आप लोग अगर इग्नोर कर दिए हो मास्क सैनिटाइज़र तो वापस उसको यूज़ करो, क्योंकि अभी भी कोविड जो है वो गया नहीं है और अब जो कोविड आएगा ना ये सबको हिला करके रख देगा। तो जितना हो सके उतना ज़्यादा सेफ रहो, मास्क सैनिटाइज़र वगैरह सारी चीज़ का अच्छे से यूज़ करो, भीड़ भाड़ वाले जगहों पर मत जाओ, बच्चों को खास करके मत भेजो और जितना हो सके ना सेफ रहने की कोशिश करो। सो आई होप आपको आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और पसंद आया होगा। तो ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि ऐसे वीडियोस हम रेगुलर लेकर के आते रहते हैं। और अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर देना, जितना हो सके उतना शेयर करो ताकि और लोग भी इससे अवेयर हो पाएँ। See you in the next one, goodbye, take care. Mihir Thakur signing off.